Hello students, class 11th NCERT syllabus, हमारा जो टॉपिक आज की क्लास का indifference curve एनालिसिस, इसका इंट्रोडक्शन हमने पिछली क्लास में किया था, जिसमें हमने indifference curve का मीनिंग क्या होता है, इंडिफरेंस सेट क्या होता है, इंडिफरेंस मैप क्या होता है, और उसके बाद में MRS marginal rate of substitution क्या होती है, उसको हमने डिस्कस किया था। आज की क्लास में हम indifference curve का आगे का जो पार्ट है, जिसमें हम देखेंगे कि indifference curve की कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज होती हैं, indifference curve हमने जो बनाया उसके कौन-कौन से फीचर्स हैं या कौन-कौन से उसके कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। देखिए, जब हमने indifference curve बनाया था तो indifference curve में हमने क्या देखा था कि कंज्यूमर क्या करता है, दो कमोडिटी, कोई भी दो कमोडिटी हो सकती हैं। हमने एग्जांपल में देखा था कि कंज्यूमर दो कमोडिटी एक्स एंड वाई का कंजप्शन कर रहा है। एक्स और वाई की जगह आप किसी कमोडिटी का नाम भी लिख सकते हैं। तो देखिए, जब कंज्यूमर क्या करता है, किन्हीं दो कमोडिटी का यूज करता है, तो अपना जो सेटिस्फेक्शन है उन कमोडिटी का यूज करने से उसको जो सेटिस्फेक्शन मिलता है उसका लेवल जो इक्वल होता है उसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, indifference curve से। और जो लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन है उसको इक्वल रखने के लिए क्या जरूरी है कि जब कंज्यूमर किसी एक कमोडिटी, जैसे एग्जांपल के लिए एक्स कमोडिटी है, इसका कंजप्शन अगर वो बढ़ाता है, इंक्रीज करता जाता है, तो जो दूसरी कमोडिटी है उसका जो कंजप्शन है उसको क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। ठीक है, ताकि जो सेटिस्फेक्शन का लेवल है, लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन जो है वो सेम रह सके, पहले जैसा रह सके, जिसको हम indifference curve से रिप्रेजेंट करते हैं। और इसी वजह से indifference curve का जो शेप है, ठीक है, वो किस तरीके से बनता है, इस तरीके से, ठीक है, ऊपर से नीचे से डाउनवर्ड स्लोप का बन रहा है। तो यहाँ तक तो हम पढ़ चुके थे। अब देखिए, ये जो indifference curve बना है, इधर हमने ओ एक्स एक्सिस पर एक्स कमोडिटी ले ली है और जो हमारा ओ वाई एक्सिस है इधर हमने वाई कमोडिटी ले ली है। ये हमारा indifference curve बना है। तो ये जो indifference curve बना है उसके कौन-कौन से फीचर्स है जो आज हम क्लास में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम फीचर की बात कर रहे हैं, इसकी प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं, तो जो indifference curve हैं वो कैसे होते हैं, इनका जो स्लोप होता है वो डाउनवर्ड होता है, downward from left to right. ठीक है, लेफ्ट साइड हमारी ये ऊपर वाई की तरफ इधर है और इधर राइट की तरफ इधर नीचे की तरफ जा रहा है। इसका मतलब indifference curve का जो सबसे पहला फीचर है वो क्या हो गया है कि जो indifference curve है उनका स्लोप कैसा होता है, डाउनवर्ड स्लोप होता है। या डाउनवर्ड स्लोप को हम क्या कह सकते हैं, नेगेटिव भी कह सकते हैं। अब बच्चों आपको ध्यान रखना है कि ये जो डाउनवर्ड स्लोप होता है उसका रीजन क्या है। कोई भी आप इकोनॉमिक्स में अगर दो वेरिएबल के बारे में स्टडी कर रहे हो, कोई से भी दो वेरिएबल हो सकते हैं, जैसे आप प्राइस और डिमांड के बारे में रिलेशन पढ़ रहे हो, इनकम और एक्सपेंडिचर के बारे में, कोई भी दो वेरिएबल, ठीक है, जब आप स्टडी कर रहे हो और उनके बीच में जो रिलेशनशिप है अगर वो इनवर्स रिलेशन होता है, ठीक है, इनवर्स का मतलब क्या हो गया, एक की जो क्वांटिटी है, यूनिट है, या एक के जो नंबर हमारे क्या हो रहे हैं, वेरिएबल की जो वैल्यू है वो बढ़ रही है, ठीक है, एक की वैल्यू तो क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, और जो हमारा दूसरा वेरिएबल है, जैसे हमने यहाँ पे y लिया है, उसकी वैल्यू क्या हो रही है, कम हो रही है। तो जब दोनों वेरिएबल्स में एक की जो यूनिट है, जो वैल्यू है, अगर इंक्रीज होती है और दूसरे की डिक्रीज होती है, तो इस रिलेशनशिप को हम क्या कहते हैं, इनवर्स रिलेशनशिप कहते हैं। या इससे जो हमारा कर्व बनेगा वो क्या बनेगा, नेगेटिव स्लोप का बनेगा, डाउनवर्ड स्लोप का बनेगा। तो हमने जो indifference curve बनाया था उसमें हमने देखा था कि कंज्यूमर क्या करता है, अपने लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन को सेम इक्वल बनाए रखने के लिए जब किसी एक कमोडिटी का यूज बढ़ाता है, कंजप्शन बढ़ाता है, तो दूसरे का कंजप्शन उसको कम करना पड़ता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक का कंजप्शन बढ़ रहा है और दूसरे का कम हो रहा है। तो ये जो इनवर्स रिलेशनशिप है, इसी वजह से हम जो कर्व बनाएँगे, जो हमारा indifference curve बनता है वो किस तरीके से बनता है, इसको हम क्या कहते हैं, डाउनवर्ड स्लोप कहते हैं, नेगेटिव स्लोप कहते हैं। तो सबसे पहला जो इसका फीचर है वो आपको क्लियर हो गया होगा कि जो indifference curve है उसका जो शेप है वो किस तरीके से होता है, डाउनवर्ड स्लोप होता है, या हम कह सकते हैं इसका नेगेटिव स्लोप होता है। और नेगेटिव स्लोप होने का रीजन क्या है कि जब कंज्यूमर क्या करता है, किसी एक कमोडिटी का कंजप्शन बढ़ाता है तो उसको जो अनदर दूसरी कमोडिटी है उसका कंजप्शन कम करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि उसका जो लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन है वो इक्वल बना रहे, ठीक है। तो हमने जो यहाँ पे रीजन लिखा हुआ है, it implies that is the consumer increase the consumption of one commodity. जब कंज्यूमर क्या करता है, किसी वन कमोडिटी का कंजप्शन बढ़ाता है, he will have to reduce the consumption of another commodity, ठीक है। तो उसको क्या करना पड़ता है, दूसरी कमोडिटी का जो कंजप्शन है वो कम करना पड़ता है, as to remain on the same level of satisfaction, ताकि वो पहले वाला जो सेटिस्फेक्शन का लेवल है उसी पे बना रहे। क्योंकि हमारा जो indifference curve है वो क्या शो करता है, इसके हम किसी भी कॉम्बिनेशन पे बात करें इस कर्व के ऊपर, चाहे वो ए कॉम्बिनेशन है, चाहे वो बी कॉम्बिनेशन है, चाहे वो सी कॉम्बिनेशन है, इस कर्व के ऊपर, indifference curve के ऊपर जितने भी कॉम्बिनेशंस होते हैं उन सभी पे जो सेटिस्फेक्शन का लेवल है वो क्या होता है, सेम होता है। तो फर्स्ट हमारा हो गया है कि indifference curve जो होते हैं वो किस तरीके से होते हैं, डाउनवर्ड स्लोप के होते हैं, नेगेटिव स्लोप के होते हैं। दूसरा हमारा जो इसका फीचर वो है indifference curve are convex to the origin, कि जो indifference curve हैं वो किस तरीके से होते हैं, कॉन्वेक्स होते हैं, ठीक है। कॉन्वेक्स का मतलब जैसे देखिए आपने ये डायग्राम बनाया है, ये जो ओ पॉइंट है या जिसको हम जीरो कह सकते हैं, ये हमारा एक तरह से क्या है, ओरिजिन है। और यहाँ से आप देखोगे तो indifference curve का जो स्लोप है, ठीक है, या जो indifference curve का जो शेप है वो किस तरीके से बनेगा, इन कॉन्वेक्स बनेगा। जैसे आपने क्लास टेन में पढ़ा होगा कॉनकेव लेंस और कॉन्वेक्स लेंस, तो कॉन्वेक्स जो होता है वो इस शेप का होता है और कॉनकेव जो होता है वो इस शेप का होता है। तो indifference curve जो है वो किस शेप के होंगे, कॉन्वेक्स होंगे, ठीक है, कॉनकेव नहीं होते हैं। अब देखिए indifference curve जैसे कॉन्वेक्स हैं, अब कॉन्वेक्स क्यों बनते हैं? जैसे देखिए डाउनवर्ड स्लोप में तीन चीजें होती हैं। डाउनवर्ड स्लोप ये स्ट्रेट लाइन, इसको भी हम डाउनवर्ड स्लोप कहेंगे। ये जो हमारा कॉनकेव बना है इसको भी हम डाउनवर्ड स्लोप कहते हैं। और अगर हमारा डायग्राम इस तरीके से बन जाता है, ठीक है, तो तीनों जो कंडीशंस है वो किसको बता रही हैं, डाउनवर्ड स्लोप को। लेकिन यहाँ पर जैसे फर्स्ट कंडीशन है हमारी, यहाँ फर्स्ट फीचर जो होता है indifference curve का वो डाउनवर्ड स्लोप होता है। तो डाउनवर्ड का मतलब ये तीन डायग्राम हमने बनाए, तीनों एक तरह से डाउनवर्ड स्लोप को बता रहे हैं, लेकिन इनमें से जो indifference curve है वो फर्स्ट और सेकंड, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता है, ऐसा भी नहीं हो सकता है, कैसा होगा, इस शेप का, जिसको हम क्या कहते हैं, कॉन्वेक्स कहते हैं। अब कॉन्वेक्स होने का जो रीजन है वो क्या है, हमने पिछली क्लास में पढ़ा था कि एक एम आर एस होती है, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन होती है। और एम आर एस का मतलब क्या हो गया, जब कंज्यूमर किन्हीं दो कमोडिटी एक्स एंड वाई का कंजप्शन कर रहा है, तो जब वो एक्स का कंजप्शन बढ़ाता है तो एक्स का कंजप्शन बढ़ाने के लिए वाई का जो कंजप्शन है उसको वो कम करना पड़ता है, और वाई का जो कंजप्शन है वो जिस रेट से कम करता है, ठीक है, एक का कंजप्शन बढ़ाएगा दूसरे का कम करेगा, ये तो ठीक है, लेकिन दूसरे की जो क्वांटिटी है, दूसरी जो अनदर गुड है उसकी जो क्वांटिटी है उसको जिस रेट से कम करेगा उसको हमने क्या कहा था, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन। और एमआरएस क्या होती है, indifference curve एनालिसिस में एज्यूम किया गया है कि जो एमआरएस वो क्या होती हैं, डिक्रीज होती हैं। ठीक है, मैं एमआरएस का आपको एक बार बता देता हूँ। देखिए हमने जैसे पिछली क्लास में पढ़ा था एमआरएस के बारे में ये कि कंज्यूमर एक्स कमोडिटी का कंजप्शन बढ़ा रहा है वन टू थ्री फोर, तो वाई का जो कंजप्शन है वो कम कर रहा है। देखिए वाई की क्वांटिटी कितने कम कर रहा है, फिफ्टीन टेन सिक्स फोर। ठीक है, ये इनवर्स रिलेशन हो गया कि एक्स का कंजप्शन बढ़ाया, वाई का कंजप्शन कम हो गया। तो ये इनवर्स रिलेशन की वजह से हमारा जो डायग्राम है वो डाउनवर्ड स्लोप का बना। लेकिन ये डाउनवर्ड स्लोप में हमने तीन तरीके के देखे थे, लेकिन जो हमारा indifference curve है वो इस शेप का होता है जिसको हम क्या कहते हैं, कॉन्वेक्स। और कॉन्वेक्स कब बनेगा, जब ये जो एमआरएस है मतलब वाई कमोडिटी की जो हमने क्वांटिटी कम की है उसको अगर हम डिक्रीजिंग रेट से कम करेंगे तब। ठीक है, डिक्रीजिंग रेट का मतलब क्या हो गया, देखिए पहले हमने यहाँ पे 15 टू 10 वाई की कितनी क्वांटिटी कम की यहाँ पे? 5 यूनिट, ठीक है, 5 यूनिट कम किए हैं। उसके बाद में 10 टू 6 यहाँ पे कितनी यूनिट कम की हमने? 4 यूनिट वाई की कम की है। और फिर 6 टू 4 यहाँ पे वाई की 2 यूनिट कम की है। तो ये देखिए जो एम आर एस है 5 4 2, ये क्या हो रही है? डिक्रीज हो रही है। सबसे पहले 5 है, फिर उसके बाद में 4 है, उसके बाद में 2 है। मतलब x की एक एडिशनल यूनिट का कंजप्शन बढ़ाने के लिए सबसे पहले कंज्यूमर ने y की 5 यूनिट सेक्रीफाइस की हैं। उसके बाद में x की एक एडिशनल यूनिट के लिए y की उसने 4 यूनिट ही कम किए हैं और अगली बार x की एक यूनिट का और कंजप्शन बढ़ाने के लिए y की केवल 2 यूनिट को ही सेक्रीफाइस किया है। इसका मतलब क्या हो गया, ये जो एम आर एस है जिस रेट से वो सब्सटीट्यूट कर रहा है वो रेट क्या हो रही है, कम हो रही है, जिसको हमने क्या कहा था, एम आर एस। और ये जो रेट है अगर कम होती है तो हमारा जो कर्व है वो किस तरीके से बनेगा, कॉन्वेक्स बनेगा। तो indifference curve जो हमारा है वो कैसा होगा, कॉन्वेक्स होगा, ठीक है। ये हमने y की क्वांटिटी कम की है, इधर डेल्टा y हमारा ये, और ये हमने x की यूनिट को बढ़ाया, ये हमारा डेल्टा x है। तो इस तरीके से delta y upon delta x मतलब x की एक यूनिट का कंजर्वेशन बढ़ाने के लिए y की हमने जितनी भी क्वांटिटी कम की है वो एक तरह से क्या होती हैं, कम होती जाती है y की क्वांटिटी, जिसको हम क्या कहते हैं, एमआरएस कहते हैं। और indifference curve एनालिसिस में एमआरएस एक तरह से क्या एज्यूम की गई हैं, डिक्रीज होती हैं, कम होती हैं, और इसी वजह से हमारा ये जो कर्व है वो कैसा बनेगा, कॉन्वेक्स बनेगा। अब देखिए इनके बीच में जो गैप है, एमआरएस अगर इंक्रीज होती तो हमारा जो कर्व है वो कॉन्केव बनता, और एमआरएस अगर कांस्टेंट होती तो हमारा कर्व कैसा बनता, स्ट्रेट लाइन। लेकिन indifference curve एनालिसिस में एमआरएस के बारे में हमने पढ़ा था, एमआरएस क्या होती हैं, डिक्रीज होती हैं, और एमआरएस डिक्रीज होती हैं, इसी वजह से हमारा जो ये कर्व है वो कैसा बना, कॉन्वेक्स बना, ठीक है। कॉन्केव नहीं हो सकता है, स्ट्रेट लाइन भी नहीं हो सकता है। तो दूसरी जो इसका फीचर है वो भी आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद में हम देखते हैं इसका नेक्स्ट फीचर तीसरा, कि जो indifference curve हैं वो कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। Indifference curve never intersect each other. अगर दो indifference curve को हम एक साथ बनाएँ तो वो कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर सकते हैं। जैसे मैं आपको इंटरसेक्ट करके एक्सप्लेन कर देता हूं। ये हमने पहला indifference curve बनाया, ये हमने दूसरा indifference curve बनाया, इसको हमने नाम दे दिया, ये हमारा indifference curve नंबर 1 और ये दूसरा हमारा है indifference curve नंबर सेकंड। अब देखिए यहाँ पर हमने जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है वहाँ पे हमने एक पॉइंट ले लिया है ए पॉइंट, और यहाँ पे हमने एक और ले लिया है इसी आई सी टू पर बी पॉइंट, और एक हमने ले लिया है यहाँ पे सी पॉइंट। तो दो indifference curve बनाए हैं हमने यहाँ पे, indifference curve नंबर 1 और indifference curve नंबर 2। एक बार और बना देता हूं मैं।
ठीक है, इसको हमने क्या नाम दिया, ये हमारा है indifference curve नंबर फर्स्ट और ये हमारा है indifference curve नंबर सेकंड। यहाँ पे हमने एक पॉइंट ले लिया है, ये हमारा ए पॉइंट है। यहाँ पे हमने दूसरा पॉइंट ले लिया, ये बी पॉइंट है, और उसके बाद में हमने एक यहाँ पे ले लिया है सी पॉइंट है। अब देखिए यहाँ पे कि जो indifference curve हैं वो क्या होते हैं, कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। अब इंटरसेक्ट क्यों नहीं करेंगे, उसका क्या रीजन है, वो आपको मैं इस डायग्राम से एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए हमने एक ही डायग्राम में जैसे दो indifference curve IC1 और IC2 बनाए हैं, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये ए पॉइंट पर एक तरह से क्या हो रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है, तो ये इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। सबसे पहले देखिए आप जो हमारा indifference curve नंबर वन है उस पर देखिए, indifference curve नंबर वन पे कौन कौन से पॉइंट है, एक तो हमारा है ए पॉइंट है और दूसरा कौन सा है, बी पॉइंट है। तो ए पॉइंट पर जितना सेटिस्फेक्शन होगा उतना ही कितना होगा, उतना ही बी पॉइंट पे होगा, क्योंकि हमने पढ़ा था कि एक ही indifference curve पर जितने भी पॉइंट होते हैं, जितने भी कॉम्बिनेशन होते हैं, सभी पे लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन क्या होता है, इक्वल होता है। तो हमारा जो सॉरी आई सी टू ए है, ठीक है, फर्स्ट हमने आई सी टू लिया है, तो आई सी टू पर दो पॉइंट है ए और बी, यहाँ पे लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन क्या है, इक्वल है। इसी तरीके से हम indifference curve नंबर वन देखें, ठीक है, हमारा जो पहला indifference curve है उस पे जो हमारे पॉइंट है वो कौन-कौन से हैं, एक तो हमारा ए पॉइंट है और दूसरा कौन सा है, सी पॉइंट है। तो ए पर जितना सेटिस्फेक्शन का लेवल होगा उतना ही सी पे होगा। क्लियर हो गया। आई सी वन पे दो पॉइंट है, दो कॉम्बिनेशन है, कौन कौन से, एक तो हमारा ये सी और दूसरा है ए, तो दोनों पे सेटिस्फेक्शन का लेवल इक्वल होगा। इसी तरीके से आई सी टू देखोगे आप तो आई सी टू पे दो पॉइंट है ए और बी, तो ए पे जितना सेटिस्फेक्शन का लेवल है उतना ही बी पे होगा। अब देखिए जो indifference curve है वो क्या मान के चलता है कि किसी टाइम में अगर ए जो कॉम्बिनेशन है उस पर जो सेटिस्फेक्शन का लेवल है अगर वो बी कॉम्बिनेशन पर मिलने वाले सेटिस्फेक्शन के इक्वल है, और इसी तरीके से ए पर जो सेटिस्फेक्शन का लेवल है वो सी के भी इक्वल है, तो ये मान के चलिए हमेशा कि बी और सी पर जो सेटिस्फेक्शन का लेवल है वो भी क्या होगा, इक्वल होगा। ठीक है, बी इक्वल टू सी होना चाहिए, लेकिन इस डायग्राम को देखोगे तो बी पॉइंट जो है वो क्या है, इस सी पॉइंट से ऊपर की तरफ है। इसका मतलब B is not equal to C, B is not equal to C. B पर लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन जो है वो सी के कंपैरिजन में ज़्यादा है। इसका मतलब क्या हो गया, हमारे ये जो एजम्पशन है कि अगर ए इक्वल टू बी है और ए इक्वल टू सी है, इसका मतलब बी इक्वल टू सी होना चाहिए। लेकिन जब indifference curve एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं तो बी और सी जो है वो इक्वल नहीं है, इसलिए indifference curve क्या होते हैं, कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। क्लियर हो गया? अगर आपको ये समझ में नहीं आया है तो इस वीडियो को आप एक बार और देखिए, ठीक है, आपको अच्छा सा समझ में आ जाएगा कि एक दूसरे को इंटरसेक्ट क्यों नहीं करेंगे। फिर नेक्स्ट जो हमारा फीचर वो है कि जो कर्व ऊपर की तरफ होता है, higher the indifference curve higher is the level of indifference satisfaction. जो कर्व ऊपर की तरफ होता है वहां पे कंज्यूमर को सेटिस्फेक्शन ज़्यादा मिलेगा। जैसे हमने इंडिफरेंस मैप बना दिया है, इसमें हम तीन चार indifference curve बना देते हैं। ये हमारा indifference curve नंबर वन हो गया, फिर उसके बाद में ये हमारा आई सी टू हो गया, फिर आई सी थ्री, ठीक है, आई सी का मतलब क्या है, indifference curve, और ये हमारा indifference curve नंबर फोर। तो हमने एक ही मैप में क्या किया, चार indifference curve बना दिए हैं। अब जो इंडिफरेंस मैप पे आप देखोगे तो जो आई सी फोर है, indifference curve नंबर फोर जो सबसे ऊपर है, वहां पे सेटिस्फेक्शन का लेवल सबसे हाई होगा, सबसे ज्यादा होगा। उसके बाद में आई सी थ्री पे होगा, उसके बाद में आई सी टू पे होगा और उसके बाद में आई सी वन पर होगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो कर्व ऊपर की तरफ होता है वहां पे सेटिस्फेक्शन लेवल भी ज्यादा होगा, हाई होगा। क्लियर हो गया? जैसे आप इस डायग्राम हमने बनाया था, इसमें आप देखोगे तो आई सी फोर पर सेटिस्फेक्शन का लेवल सबसे ज्यादा है, उसके बाद में आई सी थ्री पे है, उसके बाद में आई सी टू पे है और उसके बाद में किसका नंबर आ जाता है, आई सी indifference curve नंबर वन। और एक ही indifference curve की बात करोगे, जैसे केवल आई सी फोर की बात करोगे तो आई सी फोर के किसी भी पॉइंट पर आप देखोगे, किसी भी कॉम्बिनेशन पर लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन इक्वल होगा। आई सी थ्री के किसी भी कॉम्बिनेशन पे देखोगे, किसी भी पॉइंट पे देखोगे, ठीक है, इसके ये तो वहां पे लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन सेम होगा। यहाँ पे आप ऊपर वाले पे देखोगे तो उस पे सेम होगा, लेकिन इन दोनों कर्व के ऊपर सेम नहीं होगा। दोनों आप देखोगे, जैसे ये हमारा पहला indifference curve है और ये दूसरा है, तो जो दूसरा indifference curve है ऊपर की तरफ, इसका मतलब क्या हो गया, पहले indifference curve के कंपैरिजन में दूसरे पे सेटिस्फेक्शन का जो लेवल है वो हाई होगा, ज्यादा होगा, इक्वल नहीं होगा। एक ही कर्व के जो डिफरेंट कॉम्बिनेशन से, एक ही कर्व पर जो डिफरेंट पॉइंट से, वहां पर सेटिस्फेक्शन का लेवल इक्वल होगा। अलग अलग indifference curve पर सेटिस्फेक्शन का लेवल भी अलग अलग होगा, ठीक है। तो ये हमारा जो फोर्थ फीचर है वो हो गया है। अब देखिए आज की क्लास में हम इतना ही, ये जो प्रॉपर्टीज थी, ये जो फीचर्स थे उनको हमने देखा है। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे कि कंज्यूमर का जो बजट है, बजट सेट और बजट लाइन क्या होती हैं। फिर वो पढ़ने के बाद में हम देखेंगे कि कंज्यूमर का जो इक्विलिब्रियम है, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के लिए हमको indifference curve और बजट लाइन दोनों की जरूरत पड़ेगी। तो indifference curve क्या होता है वो हम पढ़ चुके हैं। अब हम नेक्स्ट क्लास में बजट लाइन के बारे में पढ़ेंगे और फिर हम देखेंगे कि कंज्यूमर का जो इक्विलिब्रियम है, मतलब कंज्यूमर का जो मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन है, उसकी जो ऑप्टिमल चॉइस है वो कहाँ पे होगी, उसको हम किस तरीके से डिटरमिन करेंगे।